नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चेलन टीज सुरज दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोटो जी 34 5G फोन में बाइक बटन को चेंज कैसे करें जी हाँ दोस्तों अगर आप भी मोटो जी 34 5G फोन का यूज करते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज़दा अंट्रेश्टेड और यूजफुल होने वाली है गाइज वीडियो में लश्ट तक बने रहेगा हम आपको श्रेटिंग के दोरा बताएंगे कि मोटो जी 34 5G फोन में बाइक बटन को चेंज कैसे करें तो गाइज उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन की श्रेटिंग को आन करना हो आपको यहां पर तीसरी नंबर पर मिल जाएगा सिस्टम लिवीगेशन का आप शिस्टम वाले आफंटं पर क्लिक करना यहां पर देखिए आपको दो डो आफ्सन मिलेंगे ईसटें न उबिगेशन और त्री बटन नपींड जो इसमटं एक पर क्लिक कर देंगे तो यहां आपने बटन को लेट से राइट या फिर राइट से लेट कर सकते हो आप जिस प्रकार से चाहे आप यहां से अपने फोन को यूज करना चाहो तो आप यहां से उसे यूज कर सकते हो या फिर आप गेश्टर नोविगेशन का यूज कर सकते हो गेश्टर नोविगेशन में आपको जो होम स्कीन पर आ जाओगे या फिर आप मेन्यू बटन का यूज करके इसकूल करके यहां पर रोग दो उसके बाद इसकूल यहां आप देख सकते हो जो कि मेन्यू बटन का भी यूज कुछ इस प्रकार से हो जाएगा तो आप जिस प्रकार से चाहो उस प्रकार से अ तब आप अपने फोन में नोविगेशन बटन को यूज कर सकते हो, अगर आप भी Moto G34 5G फोन में बैक बटन को चेंज करना चाहते हो, तो आप इस प्रकार कर सकते हो, I hope guys, आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें, मिलते हैं फिर किसी दिन, नेस्ट टॉपिक, नेस्ट वीडियो, तब तक के लिए बाई, टेक एर,